नमस्कार साथियों, मैं नीरज कुमार एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार naukri adda 365 पर। जी हां दोस्तों, आज एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो रीजनिंग के नॉन वर्बल सेक्शन से, जिसका नाम है एनालॉजी अर्थात सादृश्यता। बच्चों को यह होता है कि ऐसे प्रश्न हमेशा गलत कर देते हैं, उन्हें समझ में नहीं आता मुझे करना क्या है। तो आज यह वीडियो ज़्यादा लंबा ना होकर के बहुत ही छोटा वीडियो और ज़्यादा क्वेश्चन नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैं लेकर आया हूं आज। तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आइए आज हम सीखते हैं एनालॉजी के क्वेश्चन को कैसे हल किया जाता है, किस मेथड से लगाया जाता है, कौन सा बेस्ट अप्रोच होगा, कौन से शॉर्ट तरीके से हम क्वेश्चन को डील कर सकते हैं। ये बहुत सारी बातें हैं आज इस वीडियो में हम एकदम क्लियर टू क्लियर कट बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आइए टाइम को ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए आज के इस टॉपिक को एकदम बेहतरीन और लाजवाब तरीके से पढ़ते हैं। ठीक है मेरे भाई, आइए। तो सबसे पहले हम देखते हैं एक एक क्वेश्चन को। देखिए, एनालॉजी का मतलब ये होता है कि आपको आपको एक हिंट के या उदाहरण कह सकते हैं उसके रूप में दिया रहेगा, दूसरे को बताना रहेगा। तो सिंपल सी बात है, एक अपने भाषा में कहूं तो उसके जैसा कॉपी करना, मतलब ये जैसा है इसी के जैसा आपको यह वाला बनाना है। तो नॉन वर्बल का जब भी क्वेश्चन आए तो ज़्यादातर बेस्ट तरीका ये होता है कि ऑप्शन को आप हटाना सीख जाएं। ऑप्शन एलिमिनेशन आना बहुत ही ज़रूरी है। आपको यह मेथड आता है तो बहुत बढ़िया है, आप बहुत तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं फिर एक एक प्रश्न को हम सॉल्व करते हुए चलते हैं। बड़े ध्यान से समझना, बड़े ध्यान से समझना क्या कैसे करना है। तो भाई मेरे कह रहा है कि देखो ये प्रश्न आकृति है, ऊपर दिखा है कि प्रश्न में कौन सा उत्तर आकृति, कौन सी उत्तर आकृति चित्र दिए गए प्रश्न चित्र को पूरा करेगी। तो मतलब ये प्रश्न चित्र को जहां पर ये क्वेश्चन मार्क है, इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कौन सी इस उत्तर आकृति की एक चित्र वहां पर जाने वाली है। तो भाई देखो ध्यान से हमारी बात को समझना।
करना कुछ नहीं है, मैंने कहा यहां पर दो लाइनें थी, हमने कहा बिल्कुल। यहां पर अनुपात देखो लगा है, इसका मतलब इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन है। रिलेशन वह क्या है कि देखो ये जो आपका चित्र था, इन सभी का फेस राइट साइड ओपन था, इस वाले का लेफ्ट साइड ओपन हो गया, लेकिन यहाँ दो आकृति थी तो यहाँ पर एक हो गई, मतलब एक एक कम हो रही है। तो हंड्रेड परसेंट ऊपर वाली दो दो लाइन, दो दो लाइन से दो बने चार चित्रों, तो हंड्रेड परसेंट है कि यहाँ पर केवल और केवल इसका उल्टा ऐसे बनना चाहिए था। बोलो यस या नो, ऐसे, क्योंकि एक एक तो कम हो जाएगा। आप बोलिएगा बिल्कुल सर, तो कभी भी आप कहिए ऑप्शन देख के लगाओ कि ये वाला ये वाला तो सर कतई ना होंगे, क्योंकि दो से एक हो रहा है तो चार से दो होगा, हंड्रेड परसेंट बात सही है, हमने कहा बिल्कुल। अब बताओ ये वाली इधर थी तो ये वाली उल्टा हो गई, तो क्या ये वाली जो इधर है तो क्या ये वाली इधर होगी? नहीं सर, ये वाली नहीं होगी, ये दो अलग थे, तो ऑप्शन नंबर जो बनेगा बी ऑप्शन बन जाएगा, नो डाउट, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आइए नेक्स्ट देखते हैं ये वाला प्रश्न, बहुत कम समय में बेहतरीन आप सीख के जाएंगे। आप देखिएगा यहां पर आप देख रहे हैं कि तीनों चित्र पहले दूर दूर हैं, फिर उन्हें ले जाकर कहीं एक जगह समाहित किया गया है। तो बहुत कंफ्यूजन नहीं करना है, बस बात को समझना है। ऑप्शन हटाना सीख गए तो ऐसे क्वेश्चन आप कतई गलत नहीं करेंगे और सबसे पहले करके आएंगे। हमारी बात को समझना। मैंने कहा ये सर्कल एक नंबर पे है, आपका ये स्क्वायर दो नंबर पे है, आपका ट्रायंगल तीन नंबर पे है। बोलो बात सही है। अब ये बताना जो ये चतुर्भुज था मतलब स्क्वायर था, ये अंदर गया, हमने कहा बिल्कुल बात सही है। मतलब दो वाला कहाँ गया, अंदर गया, तो मैंने कहा एक और दो और तीन, इसका मतलब है कि ये दो वाला अंदर जाना चाहिए, इसका मतलब सबसे बीच में क्या होना चाहिए, सर्कल होना चाहिए। सबसे बीच में क्या होना चाहिए, सर्कल। इसमें त्रिभुज आ गया हटा दो, इसमें चतुर्भुज आ गया हटा दो, इसमें त्रिभुज आ गया हटा दो, तो कौन बचा केवल सर्कल में, ऑप्शन नंबर एक बच गया। ये बेस्ट अप्रोच है, नॉन वर्बल का सबसे बेस्ट अप्रोच यही होता है। बाकी आप इतना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। ये तो बस क्या है ना कि आप पहले सीखते हैं, जब सीखते हैं तो धीरे धीरे प्रयोग करते करते आप बहुत बेहतर हो जाते हैं। बात को समझ में आया सबको? ऐसे लगा लेंगे। और फिर देखिएगा तीसरा वाला कहाँ है भैया, तीसरा वाला दूसरे पे है, तो तीसरा वाला दूसरे बोले तो यहाँ बना दे तो ये वाला यहाँ आ जाएगा, एकदम सही है ना। अच्छा ये तीसरा इसमें ये नहीं है, तीसरा वाला तो इसका ये है ना, तीसरा वाला इसका तो ये है, ये वाला यहाँ आ जाएगा, इसके ऊपर ये चला जाएगा, तो ऐसे में कौन बन जाएगा, ऑप्शन नंबर ए एकदम करेक्ट है। अगले प्रश्न पे, यह प्रश्न देखिए, कुछ करना नहीं है, बहुत ज्यादा टाइम आपको वेस्ट ही नहीं करना है, बहुत सिंपल तरीके से आपको लगा लेने हैं। फिर से देखो जरा, फिर से हमारी बात को समझो। हमने कहा ये गुणा यहां था, पहले कहां था, लेफ्ट कोने में था, अब भी लेफ्ट कोने में है। पहले लेफ्ट कोने में था, अब भी लेफ्ट कोने में है। ये लेफ्ट कोने में सर्कल था तो यहाँ भी सर्कल लेफ्ट कोने में होने चाहिए। यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर नहीं है। ऑप्शन नंबर किसमें है, केवल बी में है। ऑप्शन नंबर किसमें है, केवल बी में है। बात को समझो, मैंने कहा कि ये जो आपका ये मल्टीप्लाई वाला सिंबल है ये कोने में टॉप लेवल पे है, लेफ्ट में, यहीं रह गया। देखो ये यहीं था, यहीं रह गया, तो ये वाला भी यहाँ था तो यहीं रह जाएगा। मैंने कहा कोने में किस वाले में है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें है, इसमें नहीं है। ऑप्शन नंबर कौन बना, बी ऑप्शन बना। बोलो बात सही है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। इस तीन नंबर के प्रश्न को देखना और समझना क्या आ जाएगा। इस तीस चौथे नंबर का प्रश्न का फिर से ध्यान से देखना। हमने कहा कुछ नहीं करना, एक बात बताओ, यहां पर ये तीन लाइनें ऐसी थी, तीन लाइनें ऐसी थी, हमने कहा बिल्कुल ध्यान से देखना। मैंने कहा तीन लाइनें कैसी थी भाई मेरे, तीन लाइनें ऐसी थी, ऐसी। इनको कैसा बनाया गया, इनको ऐसा बनाया गया। हमने कहा बिल्कुल सही बात है। तीन लाइनें से तीन लाइनें बनी है तो यहाँ भी तीन लाइनें तो तीन लाइनें बननी चाहिए। हमने कहा कैसी बननी चाहिए भैया, हमने कहा कैसी बननी चाहिए, हमने कहा ये ऐसी थी, देखो यहाँ पर ऐसी थी तो ये भी ऐसी बननी चाहिए, ऐसी ऐसी तीन लाइनें। इसमें दो हो गए, हटा दो। इसमें कितने हो गए, दो हो गए, हटा दो। ये वाली इसी के जैसी है, इसको भी हटा दो। अब बचे ऑप्शन नंबर दो, बचे ऑप्शन नंबर कितने, दो। देखो ध्यान से, बचे ऑप्शन नंबर कितने, दो। एक बात बताओ इनमें से कौन सही होगा, इनमें से कौन सा सही होगा, जरा ध्यान से देखना। ये वाला जैसे था यहाँ पे वैसे ही छूटा है, ये वाला इसके पास में लाइनें थी तो इसके पास में लाइनें होनी चाहिए, इसके पास में लाइनें यहाँ पर देखो, ये देखो ये इसके पास में लाइनें थी, यहाँ इससे दूर हो गई, ये हटा दो। ऑप्शन नंबर कौन बन गया, सी बन गया। ऑप्शन नंबर कौन बन गया, सी बन गया। कुछ नहीं करना, बिल्कुल समझना है बस चीजों को। आगे आइए, पांच नंबर का प्रश्न देखें और समझें क्या होगा। पांच नंबर का प्रश्न देखें और समझें क्या होगा। फिर से देखना, ये वाला जो गोला था, ध्यान से देखना, ये जो गोला था पहले पूर्व दिशा में था, किधर था आप डायरेक्शन को जानते होंगे, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये साउथ है। हर एक तरीके से सीख के जाना, हर एक तरीके का पैटर्न सीखना, जहां जैसा लगेगा वहां वैसा लगा लेना। पहले गोला ईस्ट में था, कहाँ आ गया, साउथ में। तो यही तरह देखो, यही की तरह देखो क्या हो रहा है, सभी गोले देखो, ये यहाँ था यहाँ आया, ये यहाँ था यहाँ गया, मतलब सबके सब 90 डिग्री क्लॉकवाइज घूम रहे हैं, 90 डिग्री क्लॉकवाइज। मैंने कहा तो ये वाला देखो तीर जो है ये कहाँ आ गया, उत्तर से कहाँ गया, पूर्व में। तो ये भी उत्तर से कहाँ जाएगा, पूर्व में। इसका मतलब ऐसा होना चाहिए तीर में, इधर उल्टा गया, इधर है नहीं, इधर है नहीं, केवल किस में है, ऑप्शन नंबर बी में है। केवल किस में है भैया, ऑप्शन नंबर बी में है। बिल्कुल सही बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
छह नंबर का प्रश्न देखना, बताना क्या आ जाएगा भाई। बहुत धीरे धीरे से हम चीज़ों को समझेंगे ताकि ज़्यादा कंफ्यूजन ना हो, बहुत बात ध्यान से सुनना। फिर देखना इस वाले में इस वाले में क्या रिलेशन था, मैंने कहा कुछ नहीं था। ये जो एक गोले के अंदर दूसरा गोला है ये ऊपर था तो नीचे चला आया, हमने कहा बिल्कुल सही बात है। ऊपर था तो नीचे आया, ये भी ऊपर था तो नीचे आएगा, हमने कहा नीचे आएगा तो इसका मतलब है, इसका मतलब है ये यहाँ आना चाहिए। बताओ इसमें नहीं है, मैंने कहा हटा दो, इसमें नहीं है, मैंने कहा हटा दो, दोनों में हट गया। बोलो बात सही है। अब देखो जो बचे हैं दोनों, दो बचे हैं किसमें, दो बचे हैं किसमें भैया, ये वाला हटा हटेगा ना, ये वाला हटेगा। देखो इन दोनों में क्या फर्क है, इन दोनों में अगर आप गोला मिलाओगे तो बेवकूफ़ी करते हो आप, इसको नहीं मिलाना। इसमें देखो दोनों साइड तीर है, इसमें एक साइड था तो इसमें दोनों साइड तीर होने चाहिए, इसमें तीर है ही नहीं एक साइड। ऑप्शन नंबर कौन बन गया, ऑप्शन नंबर कौन बन गया, बी बन गया। बात समझ में आ रहा है? चलिए नेक्स्ट चलते हैं। आप इसमें देखिएगा फिर से ध्यान से, ध्यान से देखेंगे ये वाला सात नंबर का प्रश्न, बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा क्या हो रहा है, ठीक है, बहुत ध्यान से बहुत समझ के। मैंने कहा ये देखो, आपको पता है ऐसा कोई डायरेक्शन देखे हैं कभी आप, ऐसा देखे हैं ना, ऐसा होता है डायरेक्शन? अरे भैया देखो ये वाला, ये आपका नॉर्थ होता है, ये आपका साउथ, ये आपका ईस्ट, ये आपका वेस्ट होता है, ये आपका नॉर्थ वेस्ट होता है, ये आपका नॉर्थ ईस्ट होता है, ये आपका साउथ वेस्ट होता है, ये आपका साउथ ईस्ट होता है। जरा ध्यान से देखना, पहले वाला यहाँ था, इस पे, इसको ला के कहाँ गया, इसको ये इस नुकीले भाग को देखना, ये गोला यहीं के यहीं रह गया। मैंने कहा बिल्कुल सही बात। देखो गोला तिरछा था तो तिरछा ही रह गया, इसका मतलब कोई चेंजेस नहीं है, कोई चेंजेस नहीं है, गोला को गोला ऐसे रह जाएगा। हमने कहा ठीक है। अब जरा देखना, ये जो त्रिभुज था, त्रिभुज था, इसका कोना इस साइड था, अब इस साइड हो गया, मतलब 180 डिग्री घूम गया। तो इसको 180 डिग्री घुमाइएगा तो ये तीर नीचे जानी चाहिए, नीचे जानी चाहिए, ये वाली तीर नीचे जानी चाहिए। मैंने कहा नीचे जाएगा तो इसमें नीचे नहीं है, नहीं नीचे, इसमें नीचे नहीं है, बिल्कुल बात। त्रिभुज को उल्टा करना है 180 डिग्री, मैंने कहा 180 डिग्री घुमाएंगे तो उल्टा हो जाएगा, इसमें हो जाएगा। देखो गोला ऊपर था तो ऊपर रह गया, ये भी नीचे था तो नीचे रह जाएगा, इस वाले में तो कहाँ गया, इस वाले में नीचे है। और देखना जरा ध्यान से हमारी बात को समझना, ये वाला जो लाइन था ये ऊपर का ऊपर ही रह गया, तो ये दोनों लाइन एक सेम, ये जो है ना इसी साइड होना चाहिए था, मतलब ये ऐसा होकर ये दो लाइन यहीं या यहीं होने चाहिए थे, ऐसे इसमें है इसमें नहीं है। ऑप्शन ये हट गया, ऑप्शन नंबर बी बच गया, ऑप्शन नंबर बी बच गया एकदम सही तरीके से। आइए अब इसमें देखिए क्या हो जाएगा भाई, चलिएगा इसमें आप बताएं क्या हो जाएगा, कुछ नहीं करना। देखो है तो बहुत कठिन सा सब, प्रश्न है तो बहुत कठिन सा, अगर आप कठिन तरीके से सोचेंगे तो कठिन ही रहेगा। इसे आसान कैसे समझना है, इसे आसान तरीके से कैसे समझेंगे, जिंदगी में नहीं भूलिएगा आप ऐसे प्रश्नों को। सर क्या बताए हैं, एकदम दिमाग में छप जाएगा। करना क्या है, अब आप क्या लाइन को देखेंगे? अरे भैया लाइन को नहीं देखेंगे, लाइन से क्या मतलब है, सब में लाइन एक जैसी है। तो कंफ्यूजन लेना है तो लाइन पर ध्यान दो। हमने कहा कितने कोने हैं, मैंने कहा एक कोने, दो कोने और तीन कोने। यहाँ तीन कोने हैं, यहाँ कितने कोने, एक दो तीन चार पांच कोने, मतलब तीन से पांच हमने कहा दो बिंदु बढ़ गए, मतलब दो कोने बढ़ गए। तो यहाँ एक दो तीन चार, तो यहाँ चार चार कोने थे या चार रेखाएं कह सकते हैं आप। यहाँ पर तीन रेखाएं थी, यहाँ पर चार रेखाएं कह सकते हैं, मर्जी आपकी। यहाँ पर तीन रेखाएं थी, यहाँ पर पांच हो गई, यहाँ पर चार है तो दो बढ़ना के यहाँ पर छह होनी चाहिए। छह रेखाओं से कौन सा बना है, ये नहीं बना है, ये आठ से बन गया। एक दो तीन चार पाँच, दो दो चार पाँच छः सात आठ, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा भाई। एक दो तीन चार पाँच छः बिल्कुल इसमें है, बिल्कुल इसमें है, इसमें पाँच ही है, ये भी हट गया। ऑप्शन नंबर कौन बना, सी बना। ऑप्शन नंबर कौन बना, सी बना, एकदम करेक्ट है। आइए इसको देखिए आप, यह प्रश्न देखिए और इसका आंसर बताइए क्या हो जाएगा। ठीक है, एक बार आप सब वीडियो को पॉज करके अपने से लगा लिया करो, एक बार वीडियो को पॉज करके अपने से लगा लिया करो, तब बताओ क्या हो जाएगा, फिर वीडियो देख लेना, आंसर अपने से एक बार कर लिया करो। हमने कहा देखो कोई दिक्कत नहीं, ये गो ये कहाँ था नीचे तो ऊपर चला गया, ये कहाँ था नीचे तो ऊपर चला गया, इसका मतलब क्या बन गया, वाटर इमेज। ये ऊपर था नीचे था, कहाँ गया ऊपर, बिल्कुल बात सही है। ये ऊपर था कहाँ आया नीचे, इसका मतलब ही नहीं वाटर इमेज बना दो। हर तरीके से सीख के जाओ, वाटर इमेज बना दो। वाटर इमेज बनेगा तो आपको पता है ना ये वाला कैसे बन जाएगा, ये वाला ऐसे जाएगा, ऐसे, ये जो कट होगा ये ऐसे कट होगा, बिल्कुल आप समझ पा रहे हैं, ये वाला ऐसे कट हो जाएगा, ये वाला ऐसे कट हो जाएगा। तो ऐसे में कौन सा हो जाएगा भैया, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, ऑप्शन नंबर सी होगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी फॉर कैट हो जाएगा। दस नंबर के प्रश्न को देखो और समझो भैया, इसमें थोड़ा सा हम कह सकते हैं ये प्रश्न जो है थोड़ा सा लॉजिकल है, ये प्रश्न थोड़ा सा लॉजिकल है। लॉजिकल प्रश्न इस तरह है, यहाँ पर अल्फाबेट दिया गया है, क्या दिया गया है, अल्फाबेट दिया गया है, तो कुछ करना नहीं है, कुछ करना नहीं है, कैसे लगाना जरा ध्यान से देखना, जरा ध्यान से देखना क्या कुछ करना है इसमें। ठीक है भाई, क्या करना है अब जरा ध्यान से देखना, हमारी बात को समझना। यहां पर हमें कह रहा है कि ऐसा बनाओ, यहां पर रेशियो लगा है, यहां प्रोपोर्शन लगा है, मैंने कहा ठीक है।
तो जरा देख, ध्यान से देखना, क्या मैं रेशियो रेशियो सॉल्व करूंगा तो आंसर बनेगा नहीं। मैंने कहा मैंने कहा रेशियो से जो पहले वाले हैं इसको पहले के साथ जोड़ दो, मतलब ये वाला चित्र इसके साथ जोड़ दो, तो ये वाला चित्र इसके साथ जोड़ दो। ऐसा करो, हम कहें बिल्कुल कर लो, क्योंकि यहाँ जी का उल्टा क्या है, टी। हमने कहा बिल्कुल बात सही है। तो यहाँ ओ का उल्टा पहला क्या होना चाहिए, यल। यल इसमें नहीं है, किसी में नहीं है, केवल यल किसमें है, ऑप्शन नंबर डी में है। ऑप्शन नंबर किसमें है भैया, डी में है। ऑप्शन नंबर केवल किसमें है, डी में है। जरा देखना, डी में है। मैंने कहा सर यहां पर क्या हो जाएगा, यल हो जाएगा। जैसे यहां पर ए का उल्टा क्या है, जेड है, तो आई का उल्टा क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। हमने कहा ठीक है, एक गोले में बनाना है आप बना सकते हैं। फिर मैंने कहा यहाँ ई का उल्टा क्या है, वी, तो एम का उल्टा क्या हो जाएगा, एन, और के का उल्टा क्या हो जाएगा, पी। ऐसे में केवल ऑप्शन नंबर कौन सही है, कौन सही है, डी फॉर डॉक्टर। चलेगा। यह प्रश्न का आंसर बताएं क्या हो जाएगा भाई मेरे, यह प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा। देखिए हमारी बात को समझिए ध्यान से। आपने कहा सर ये यहां पर है, ये सिंपल सा बन जाएगा। ये जो ये जो आप देख रहे हैं ये किधर है, ये आपके राइट में या डायरेक्शन से देखेंगे तो ये नॉर्थ और ईस्ट में है। ये वाला कहां पहुंच गया, ये वाला यहां पहुंच गया, देखो ये वाला यहां पहुंचा है, इसका मतलब ये वाला यहां आ गया। बिल्कुल बात सही है, बिल्कुल बात सही है। और ये बताओ, ये यहां पर देखो चतुर्भुज नहीं है, यहां पर लाइन ऐसी है, तो ये बताओ ये वाला तो नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी तो कतई ना होगा। फिर से देखना, ये जिस प्रकार से ये वाली चित्र यहां पहुंची है वैसे ये वाली चित्र यहां पहुंचनी चाहिए, इसका मतलब है ये यहां आना चाहिए। और बताओ इसमें नहीं है, यहाँ ये तो यहां पर कोने पे नहीं है, यहां पर कोने पे नहीं है, केवल किसमें कोने पर है, ऑप्शन नंबर डी में है। ऑप्शन नंबर किसमें है, डी में है। आप जरा देखो, ये जो ऐसी है इसको घुमा के ऐसा कर दिया गया है। हमने कहा ठीक है, तो ये वाला भी ऐसे जो बाहर बाहर का है, अंदर वाला तो वाटर बना है, अंदर वाला तो क्या बना है भैया, वाटर इमेज, और वाटर इमेज इसका बनेगा तो इसमें परिवर्तन नहीं होगा, ऐसे रह जाएगा। ये वाला ऐसा था इसको ऐसा कर दिया, तो ये वाला भी ऐसा था इसको ऐसा करेंगे तो ये यहाँ पर यहाँ पर आ जाएगा, जो बनेगा ऑप्शन नंबर केवल डी। बारह नंबर प्रश्न देखते हैं, ये क्या कह रहा है भाई, ये कुछ नहीं कह रहा है, ये अपनी प्रॉपर्टीज को बहुत सिंपल तरीके से बताना चाह रहा है कि भैया हमारे पास जो लाइनें हैं, हमारे पास जो यहां से यहां देख रहे हैं, हमारे पास एक लाइन है भैया, एक लाइन मेरे पास है ये हॉरिजेंटल और एक लाइन मेरे पास है वर्टिकल। मैंने कहा अच्छा ये जो चित्र बना है दो लाइनों से मिलकर, मतलब दो तरीके की लाइन है, एक वर्टिकल एक हॉरिजेंटल है, एक वर्टिकल एक हॉरिजेंटल है। इसमें देखो, इसमें एक तो हॉरिजेंटल है, एक तो हॉरिजेंटल है, तो यहां तो हॉरिजेंटल है नहीं इसमें, हमने कहा इसको हटाओ फिर।
इसमें तो हॉरिजेंटल है एक, लेकिन इसमें कोई वर्टिकल लाइनें नहीं है, इसमें डायगोनल मतलब तिरछी लाइनें हैं। हमने कहा इसको भी हटा दो। इन दोनों में देखो, इन दोनों में देखो लाइन, लाइन जो ऐसी बनी है, लाइन देखो ऐसी बनी है, ना कि लाइन ऐसी बनी है। मैंने कहा इसमें तो कैसी बनी है, सही है, इसमें ये तिरछी वाली बनी, इसको हटा दो। केवल ऑप्शन नंबर किसमें है, केवल ऑप्शन नंबर किसमें है, ए में है। केवल ऑप्शन नंबर किसमें है, ए में है। तेरह नंबर के प्रश्न पे चलते हैं। इसका देखना क्या हो जाएगा, इसका देखना ये भी बहुत सिंपल सा प्रश्न है। एक त्रिभुज था, एक त्रिभुज था, इसको त्रिभुज को एकदम पहले सीधा रहने दिया। पहले मैंने कहा कुछ बदलो नहीं, जैसा है वैसा रहने दो। मैंने कहा इसको भी ना बदलो, एकदम सेम टू सेम रहने दो, इसको सेम टू सेम रहने दो। दूसरे वाले क्या काम किया, दूसरे वाले जस्ट उल्टा करके इसी में डाल दिया। तो दूसरा वाला भी जब हम बनाएंगे, देखना ध्यान से, जब हम इसको ऐसे रख के, जब हम इसको ऐसे करेंगे और दूसरा वाला जब इसके अंदर डालेंगे तो क्या करिएगा, केवल उल्टा करके डाला है तो उल्टा करके ये नहीं होगा, ये गड़बड़ा जाएगा, ये गड़बड़ा जाएगा ना, ये वाला नहीं होगा। ये ऐसे था तो केवल ऊपर डाला, देखो एक ऊपर एक नीचे निकल आया, इसका मतलब है ये वाला जो चित्र बनेगा ये ऐसे बनेगा, ऐसे बनेगा। तो ऐसे में ये नहीं है, ये नहीं है, ये ये तो वैसे तो हट जाते हैं आपके केवल डी वाले ऑप्शन, केवल डी वाला ऑप्शन सही है। ये देखिए चौदह नंबर का प्रश्न देखें, ये बहुत सिंपल है। हमने कहा सिंपल इस तरह से कैसे, हमने कहा कि दो त्रिभुज थे, अंदर ही दोनों लगातार थे, मैंने एक को रखा। अच्छा जी, अंदर अब इसका इसका रिलेशन को पता हो गया हमको, इसका इसका पता हो गया कि सर अंदर दो त्रिभुज थे तो मैंने एक को रखा, अंदर दो सर्कल हैं तो मैं भी अंदर एक ही सर्कल रखूंगा, और एक सर्कल अंदर रखूंगा तो बताना जरा इसमें तो क्या आ गया, चतुर्भुज आ गया, इसमें त्रिभुज आ गया, इसको हटा देते हैं, इन्हीं दोनों में है। और यहाँ पर दो क्या हैं, चतुर्भुज है, तो एक चतुर्भुज होना चाहिए, इसमें दो आ गया, इसको हटा देते हैं, केवल केवल ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, सी बन जाएगा। नेक्स्ट, ये लास्ट प्रश्न है, ये लास्ट प्रश्न है, देखना जरा इसको, करना कुछ नहीं है। पहले ये ऐसे था, ये लाइनें देखो ध्यान से हमारी बात को समझना, ध्यान से हमारी बात को समझना। पहले ये लाइन देखो ऐसे थी, अर्थात अगर मैं बात करूं कि जो ये आधार इसका है, ये वाली लाइनें, ये पहले नीचे के साइड थी, फिर इसको ऐसे घुमा दिया गया, इसको 90 डिग्री क्लॉकवाइज घुमा दिया गया। कैसे भैया, 90 डिग्री क्लॉकवाइज घुमा दिया गया। तो 90 डिग्री देखो ऐसे लाइन है जिसको 90 डिग्री घुमाइएगा तो ये ऐसे हो गया, देखो ऐसे हो गया, बिल्कुल बात सही है। तो इस वाले को 90 डिग्री जब घुमाएंगे तो ये ऐसे हो जाएगा, इसका मतलब है चित्र ऐसे बनना चाहिए। और ऐसे में चित्र देखो इसमें है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, केवल ऑप्शन नंबर किसमें है, केवल ऑप्शन नंबर किसमें है, ए में है।
तो आज के ये थे आपके एनालॉजी के एनालॉजी के पंद्रह क्वेश्चन। तो ये पंद्रह क्वेश्चन कैसे लगाए हैं, किस स्पीड से लगाए हैं, आप इस वीडियो को देखिएगा और कमेंट करके बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा है। अगर कोई कमी हो तो आप कमेंट बॉक्स में तुरंत बता दें, हाँ सर इसमें ये कमी है। ठीक है, तो आज तक यही करते हैं, फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।